प्रिष्णावली 15 से 19 तक महतपोन सुत्र नियम के बारे में दियन करेंगे इसकी पिसली कलास मैंने आपको प्रशनावली 1 से 15 तक 1 से 14 तक प्रशनों के सुत्रों के बारे में कौन कौन से प्रशन आ सकते हैं कौन सी प्रशनावली कितने नंबर की है कितने प्रशन पूचे जाते हैं यह सब मैंने पिछले वीडियो क्लासों में बता दी है यह आज इसका अंतिम वीडियो है जिसमें प्रशनावली 15 से 19 कंप्लेट हो जाएगी तो मैं सबसे पहले बात करता हूँ प्रशनावली 15 की जिसका नाम है मरत की परदी एह हूं सेथरफल तो परदी क्या होती है और शेथरफल क्या होता है परदी को अपन इंग्लिस में लिमिट बोलते है हिंदी में सीमा निरित में परदी या दाहिरा तो इस परकार परदी का मतलब जो बोर्डर होता है जैसे विर्टाकर को याक्रती है तो इसका यह बोर्डर है, मालो एक खेत है विर्थाकार और उसके बाडर लगानी है तो आप परेदी का सुत्र लगा होगे यह इसकी परेदी है जो बार की तरफ है यह परशनावली पांच हम की है और इसमें से एक दो नमबर का और एक तीन नमबर का यह एक दो नमबर का परशन पूछा जाएगा और एक तीन नमबर का परशन पूछा जाएगा तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन से सुत्र है तो नाम से लिगा है परशनावली का पहला सुत्र हो जाएगा उरित की परदी वृत के परदी या परिमाप या लंबाई तो इसका सुत्र होगा 2 पाई आर 2 पाई आर जब पाई की वेल्यू 22 पटा 7 या 3.4 और आर का मतलब है तिर्जिया दूसरा सुत्र हो जाएगा वृत का चहतरपल तो वृत का चहतरपल होगा होगा पाई आर स्क्वेर ती सब सुत्र होगा आट वृत की परदी तो देखो पूरे वृत की परदी 2 पाई आर तो आट वृत की परदी होजाएगी पाई आर प्लस 2 आर यह कैसे बढ़ने देखो प्रदी का मतलब यहां से यहां तक यह तो हो गया 2R और यह यहां से यहां तक ए बिंदू से बी बिंदू होते वे सी तक की दूरी तो होगी आदी प्रदी और यहां से यहां तक की जो दूरी है यह 3R हो गई ही R होगी इन दोनों को काउंट करेंगे 2R तो देखो पाई R यह तो पाई R है और बागी जो यह व्यास है यह 2R है तो आपसे को सुत्र पूछ पाई R प्रदी को सुत्र क्या होगा तो पाई R पलस 2R देख ले ना सुत्र यह आता बाग और यह बाग इन दोनों को मिला के यह शुत्र गना है विशे त्यान देना अर्द विर्थ का चेत्रफल जिसका सुत्र होता है एक बड़ा दो पायारिस को है पायारिस पर गवाता कर दो पहाँच नमबर पे सेखेंद्र विर्थ का चेत्रफल सेखेंद्र विर्थ का चेत्रफल सेखेंद्र विर्थ किसे कहते हूं एसा बिर्थ, जिसका केंदर तो एक ही हो, और तिर्जे ऐ अलग अलग हो, ये से केंदर एविर्थ के लएगा, यहां इसका केंदर और यह r1, और यह r2, जिसका तो सुत्र होगा, पाई कॉमन लें लेते हैं R2 का स्पार माइनस R1 का स्पार यानि यहां R1, R2 तरिज्या बड़ी है R1 से R2 तरिज्या बड़ी है R1 से इसलिए R2 को पहले लिखा है तो यह सेकेंद दिर्विर्ट का चैत्रपल है कहीं बार इस परकार का पर्शन पुछा गया 2018 में कि एक परताकार पार के ठीक है उसके मार्ग की चोड़ाइक याद करनी है तो इस परकार के पर्शनों में सेकेंद दिर्विर्ट से ड्रपल का सुत्र लगता है इस परकार इसमें अगला सुत्र है वो है लगू तिरसे खंड की चाप की लंबाई तो बात करते हैं अपना लगू तिरसे खंड की चाप की लंबाई जिसका सुत्र होगा अपने पास पाया ठीटा बटा 180 डिग्री पाया ठीटा बटा 180 डिग्री इसी परकाज साथ मंबर पर हो जाएगा लगू तिरसे खंड का सेतरबल पाया रिसकाई ठीटा बटा 307 डिग्री यदि तेजिया आर तता चाप की लंबाई एल दी हो तो लगू तरी जेकंड का सेतरबल का सुत्र हो जाएगा अपने पास एक बटा दो एल इंटू आर इसे द्यान देना लगू तरी जेकंड का सेतरबल जब ठीटा दिया आवा तब तो आपको यह लगण है और जब चाप की लंबाई और त्रीजा दे रहे की हो तो आपको यह अब बात करते हम हैं कि लगू तरीजेखंड क्या होता है और द्रीजेखंड क्या होता है तो पहले शुत्र बताता हूं द्रीजेखंड का सेतरबल दिर्ग तरिज्यकंड का चेत्रपल तो इसका सुत्रपिन को बनेना करेगा तरिज्यकंड यानि विर्द के चेत्रपल में से लगू तरिज्यकंड का चेत्रपल माइनेस करेंगे तो दिर्ग तरिज्यकंड का चेत्रपल हो जाएगा जब कोई विर्टकार आखे ती हो और इसको अपन तृज्शयाओ के दोरा काड़ते हैं तो यह जो बाग है यह बाग है लगू तृज्जयाओ गंड और जो सहस बाग है यह दिर्ग तृज्जयाओ ग्यात करना हो तो पूरे विर्ग का शत्रपल क्या होगा पैयार इस्क्वर पयार स्क्वार में से लगू तरजय घंड का चेतरपल माइनस कर देंगे लगू तरजय घंड का चेतरपल तो इस द्यान देड़ना जब वाग तरजय होगा दोवारा काटा जाता है A और B यह चाप A भी और यहाँ पर यह कोण है ठीटा तो इस लगू चाप और द्रग चाप तो लगू चाप का माप होगा वह एक्सोसिषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषष वे होगा लगू विर्थ कंड का चेतरफल, लगू वर्थ कंड का चेतरफल, जिसका शुत्र होगा अपने पास, विर्थ कंड का चेतरफल, विर्थ कंड का चेतरफल, जो विर्थ जीवाओ, के तरह काटा जाता है इसे मानलो यह जीवा है वरित के किनी दो मिंदों को मिलाने वाले लेका वरित की जीवा कहलाती है और विर्त के सबसे बड़ी जीवा विर्त का वियास कहलाती है तो यह जीवा है तो यह इसके विर्त के दो भाग होगे यह जो नीचे वड़ा भाग है य यह दिर्ग विर्थखंड है, तो जो विर्थखंड आये तब चीवास बॉरा करता है बाग, और तरिजय आये तो तरिजय नाम लेकाव आएगा, तो इसे द्यान देना है, इसी फ़रकार इसमें पूछ ले, दिर्ग लगू वर्थ कंड का चेदरफल पायाल स्कॉयर माइनिस, पायाल इस्कॉयर टीटा, बाटा, 350 degree, माइनिस आर इस्कॉयर बाटा दो, साइन टीटा, जब दिर्ग नाम लिकाव आए, तो पूरे विर्थ के चेदरफल में से, छोटे विर्थ कंड के चेदरफल को, छोटे लगू, विर्थ कंड के चेदरफल को माइनिस करना तो, इसी का चत्रफल तो आप लिखोगे भुजा स्क्वाइर, भुजा इंटो भुजा, भुजा स्क्वाइर, आप से पूछ ले, वर्ग के विखन की लंबाई, वर्ग के विखन की लंबाई, तो उसका सुत्र होगा भुजा अंडूर्ट दो, भुजा अंडूर्ट दो, तो ये कुछ इसके अब इसली बार कौन कौन से परसन आये 2019 में कौन कौन से परसन पूचे है दो परसन पूचे जाते हैं इसमें से एक दो नंबर का एक तीन नंबर का तो मैं आपको दोनों परसन बता रहा हूँ कौन कौन से परसन आये देखो बोड एक्जाम 2019 में जो परस्न पूचा गिया इस परस्नावली से एक तो दो नंबर का पूचा गिया परस्ने करमांग 13 पर और परस्ने करमांग 23 पर तीन नंबर का पूचा गिया यानि इस पर भी इसी परकार के पूचे जाएंगे जैसे कि यहां देदिया लगू तरज्यकंड का चैतरफल के आद कीजिए लगू तरज्यकंड का चैतरफल और इस पर आप से पूच लें चाप के लंबाई या फिर दर्ग तरज्यकंड का चैतरफल तो मैंने अभी आपको सुतर लिख वाई है इसके, दर्गी तरजय गंड का, चेत्र फल, विसे ध्यान देना, 2019, 2019, 200 प्रसंद पिसली बार, बोड एक्जाम में पूछे कि, तो देखते हैं, प्रसंद कर मांग 13 कैसे होगा, एक विर्द की 13 की आपको, आर की वेल्यू दे रहे की है, 9 से मी, ठीटा दियावा है, सित्र डिग्री, दो वेल्यू दे रहे की है, 13 देर की अपनको, कौन दियावा है, सित्र डिग्री, ये तो ये 13 अपने पास, 9 से मी, ये अपने पास, कौन, सित्र डिग्री, अब यहां से इस परष्ट देख लेना पढ़ते से में जब आप आंसर दे रहे हो लगू तरिश्यकंड, लगू विट्रखंड, दिर्ख तरिश्यकंड यानि कौन सा परष्ण ने पूचा किया है इसका विशेश द्यान देना जलबाजे में यहां गल्ती हो सकती है तो अपनक जैसे आप शुत्र लिख देते हो तो मान के चलो आप हो इसमें आता नमल मिल जाएगा पाई की वैली वह वाइस बटाथ साथ होती है आर की वैलीनो इंटु नो डिटा की वैलीव शित्तर है और पट्टे में 310 बस्टाथ है ने पाई का मान होगा वह 22 बटाथ साथ होगा R² तो R double है अपने पास हिया, 9 x 9, square करना है, सुत्र, ठीटा का मान सुत्र डिगरी, और 360 सुत्र का, इसको जब आपन सोल करते हैं, तो देखो, 7 का बाग सुत्र में 10 बार जाता है, 9 का बाग 360 में 40 बार, फिर 10 का बाग 40 में 4 बार, 22 x 9 बटा 4, 2 बार 11 बार, 11 को 9 से मुल्टिप्लाई करेंगे, तो 9 बटा 2, और 2 का बाग देड़ने पर 90.5, semi square, यह इसका अंजर है, तो कैलकुलेसन करते समय है, विशे द्यान देना, छोटे सिंख्यों को यूज में लेना है पहले, इसी परकार तो, 2019 में 23 बापरसन देखो, तेजयाद सेमय वाले, वरित के अंतरकत केचे चाह सेखने वाले, वर्ग का 7 रपल ज्याद कीजिए, तो तोड़ा सा यह परसन अलग टाइप का दिया है, सबसे बढ़े बिनसका डाइगरां मनाते हैं, देखो 23 बापरसन, तेजयाद सेमय वाले, वरित के अंतरकत, तो सबसे बढ़े एक वर्टाकार आकृती बनाएंगे, और इसके अंतर अपन को वर्ग का 7 रपल ज्याद करना है, A, B, C, D मानलों कोई वर्ग है, और यह इसकी यहां से केंदर से दूरी, यह इसकी तिर्जया होगी, और इसको आगे बढ़ाते हैं, तो यह करन बन जाएगा, यानि इस वर्ट का व्यास हो गया, तो तिर्जया अपने पास 10 सेमी हैं, तो 10 और 10, यानि व्यास होगी अपने पास 20 सेमी, अब यह व्यास है, लेकिन वर्ग के लिए विकर्ण है, यह जो एस ही है, वर्ट के लिए तो व्यास का काम कर रहा है, लेकिन वर्ग के लिए विकर्ण का का काम कर रहा है, तो विशेज इंपोर्टेंट पर्छन दिया है त्यान देना वरित के तिर्थ्या बराबर 10 से में अच्छे में अच्छे में बराबर 10 से में होते वर्त के वियांगे तो उसको डबल करेंगे तो वियास बन जाएगा और यहां विर्द का वियास वरक का विकंड दोनों आपस में बराबर होगे 20 सेमी वरक के विकंड का सुत्र होता है भुजा अंडूड दो तो वरक का विकंड अपने पास कितना है 20 सेमी तो भुजा अंडूर दो बराबर 20 सेमी तो भुजा कितनी आजाएगी 20 बटा अंडूर दो ये अंडूर दो बटे में लेकर आजाएगे अब अपनको पूचा क्या है परस्ट में पूचे आप वरक का 16 पल ज्याद करो तो मैंने भी शुत्र लिगवा है था आपको वरक का विकरंड का शुत्र होता है भुजा अंडूर दो और वरक का 16 पल होता है भुजा स्क्वेर तो वरक का 16 पल हो जाएगा भुजा स्क्वेर भुजा अपने पास 20 बटा अंडूर दो इसको दो बार लिख देंगे, 20 का 20 से गुणा सब को पता है 400 होता है, दो हो जाएगा, आंसर 200 सेमी इसको है, तो विशेश द्यान देना, यहां वरक का विकंड का सुत्र काम में लिया आपने, यहां पर वरक का सेधरपल काम में लिया है, और पहले अपने विकंड निकाला, व विकंड में, तो यह परसमें, बार एक्जाम, 2019 में पूचेगे, विशेश द्यान दाना इसी परकार के परसमें, एक कुशन तो सरल रहेगा, लेकिन एक थोड़ा कटिन रहेगा, इस बार आप से पूछ सकते हैं, चाप की लंबाई का, या फिर कोई आखर्ती देदे, और उ चाहंकित बाग का चतरबल पूच ले, तो यहां चाहंकित बाग का चतरबल क्या होगा, विरित का चतरबल, चाहंकित बाग का चतरबल क्या हो जाएगा, वरित का चतरबल, माइनस यह तिरभुज यह थी, संभाव तिरभुज है, तो संभाव तिरभुज का चतरबल, विरि जिसे ज्यान देना, चायंकित बाह का चेतरफल पूचे, तो बड़ी आकर्ती में से छोटी आकर्ती का चेतरफल माइनस में करना है, तो बात थी प्रसनावली 15 की, अब बात करते हैं प्रसनावली 16 की, इसमें भी यही रूल्स है, 1% 2 नमर का आएगा, 1% 3 नमर का आएगा, प् सर्फेस, एरिया, एंड वॉल्यूम, आइटन किसे कहते हैं, जो उस तो जितना इस्तान गेरती है, वे उसका आइटन कहलाता है, मालों यह कोई समतल प्रिष्ट है, यह समतल प्रिष्ट में आपने यह यह गेंद रख दी, तो जो यह जगे हैं, यह आइटन है, तो जो जित गेरती है, वे उसका आइटन कहलाता है, अब यहाँ देखो, कौन-कौन से सुतराने चाहिए आपको, एक तो होना चाहिए, आपको सबसे पहले, सोड़ा पोइंट एक में दिया हुआ है, गन, तो गन का वैसे कंसेप्ट आपने देखा होगा, गन में छेफ फलक होते हैं, आ गनागारा करती है, A, B, C, D, E, F, G, H, तो ही आठ सिर्स होते हैं, छेफ फलक होते हैं, बारा किनारे होते हैं, जो गनाब में हैं, वो ही गन में है, अब यहाँ इसे ज्यान देना, यहाँ यह परतिया के भुजा है, वो बराबर है, यहाँ पर लंबाई चोड़ाई उन से ही बराबर है, तो गन का संपूर्ण प्रष्टिय चेतरबल का सुत्र हो जाएगा, छे भुजा स्क्वार, यहाँ आप से पूछे, गन का आइटन, इसका सुत्र हो जाएगा, भुजा क्यूब, यहाँ आप से पूछा जाए, गन के विखन की लंबाई, तो गन के विखन की लं इसी प्रकार गनाब की बात करते हैं, तो गनाब में भी 6 फलक, 8 सिर्ष और 12 किन्यरे होती है, यह अपने पास गनाबाकार कोई आकरती है, जैसे कोई एट ले लो, कोई संदूग ले लो, इस प्रकार की जो आकरती होगी, उससे अपन गनाब कहते हैं, गनाब में यह A से B तक की जो दूरी है, यह लंबाई क्या लाएगी, और यह इसके चोड़ाई है, और यह इसके उंचाई है, L, B, H. अब देखो, यहाँ आपसे पूचे, गनाब का संपूर्ण प्रष्ठी यह चैतरपल, तो 2 लंबाई पुलस, लंबाई इंटू छोड़ाई पुलस, चोड़ाई इंटू उंचाई पुलस, उंचाई इंटू लंबाई, यह मैंने जब 16.1 प्रसनावली पताय थी, वीडियो करे ख़ला समय, मैंने प्रसनावली पूट 1, 2, 3, 4 तक कम्पलिट समझा दिया, प्रतिय पुलस, लंबाई पुलस, लंबाई इंटू इंटू वीडियो चैक कर लें, वहां सारे शुत्र अची तरह लिखे में, यह बी बताय कि L का मतलब लंबाई है, B का मतलब छोड़ाई ह यह इसका मतलब हुँचाहिए और गनाब का संपून प्रिश्यतरफल गनाब का आयतन जितने भी शुत्र है प्रस्णावली शोड़ा में वो सारे लिखे में है तो वीडियो को आप जरूर चेकर ले एक बार गनाब का आयतन लंबा इंटो छोड़ा इंटो हुचाहिए तो इस इस प्रकारिसमें कम से कम 25 के आजपास फार्मुल है प्रस्णावली शोड़ा में प्रस्णावली शोड़ा है यह भी 5 अंकी होगी यहां से 2 प्लस 3 एक-2 नमबर-गा प्रस्ण और एक-3 नमबर-गा प्रस्ण पूछा जाएगा तो आपको एक प्रस्ण बता दता हूं 2019 में कौन सा पूचा गिया दो नमबर का एक प्रस्ण है 2019 में पूचा गिया प्रस्ण करमांग चवुदा है फेपर का 2019 का एक बैलन की उंचाई 21 सेमी है बैलन की उंचाई देर की 21 सेमी और बैलन का वकर प्रस्ट ये चैतरफल वो आपके पास है नोंसोट्चोईश वर्ग सेमी और आप से पूचा है बैलन की तिर्जय ग्याद कीजिए प्रस्ण को समद लेना इस परकार प्रस्ण वापिस पूचेंगे क्यूशन मार्क एक बेलन की उंचा ही देर की एक की से मी बेलन का वक्र प्रष्टी सेतरबल दियावा है नोसो चोईस वरक से मी और बेलन की त्रिजिया पूची है तो इसको अलगरने के लिए अपने लिखेंगे बेलन का वक्र फिस्ट रवल होता है 2 पाई रह बराबर 920, 2 इंटो पाई की वेल्यू बटा 7, और ग्याद करना है की वेल्यू 21 बराबर 920, और बराबर 920, इंटो 7, 2 इंटो पाई इंटो 21, साथ कवाग 21, में 3 बार, तीन कवाग 308 बार, 11 के पाढ़े से 2 बार, 11 के पाढ़े से 2 और 28 बार, 2 का 28 में 14 बार, 2 का 14 में 7 बार, तो यह आजाएगी साथ से भी, तो गुणा बाग है, वहाँ एक्जाम में करते से, मैं दिमिकती से करना, ताकि गलती ना हो, तो इस परकार का प्रसनार, 2019 में, प्रसनार विशॉला से पूचा गिया, तो बेलन का आहितन का सुत्र, गन का आहितन का सुत्र, जितने भी इसमें आकरती है, पांसतरे की आकरती है, तो यह आप से पूछ ले, बेलन का आहितन का सुत्र क्या होगा, तो बेलन का आहितन का सुत्र होता है, वह होता है, प संकु के आहितन का सुत्र याद है तो इसके आगे एक बटा तीन लेट तो बेलन का आहितन के आगे एक बटा तीन लिगणे पर, संकु के आहितन का सुत्र बन जाएगा इसी प्रकार आप से पूचे अर्द गोले का अर्द गोले का प्रष्टिय चेतरपल तो आप लिगो के 2 पाई आरे स्क्वर अर्द गोले का प्रष्टिय चेतरपल पूचे तब तो लिगना 2 पाई आरे स्क्वर और यदि आप से पूचे अर्द गोले का अर्दगोले संफूण परष्ट्य चेत्रपल तो आप लेकं को 31जवर जिए ध्यान देना, संफूण नाम नाम पूछे है यह संफूण नाम नहीं केवल why परष्ट्य चेत्रपल पूछे तो 2पाнова nearby श्कवर संफूण परष्ट्य चेत्रपल पूछे तो 3पाIVE मैं तो यह कुछ सुत्र हैं इसमें परस्णावली स्वड़ा जो पांच रंग की है जिसमें से दो पलस तीन एक दौर नमबर का कुष्ण और एक तीन नमबर का कुष्ण पूर्शाज आएगा अब बात करते हैं प्रस्णावली सत्रा की जो छे नंबर की है प्रस्णावली सत्रा केंद्रिये परवृति के माप केंद्रिये परवृति के माप छे अंक तो यहां विसे इस्ते आपको सुत्र आने चाहिए सबसे पहले आपको 17.3 का पूछ सकते है समानतर मादिय तो यह समानतर मादिय अज़सुत्र होगा होगा एकस बार वराबर सिग्मा एफ़ाई एकस आई बटा सिग्मा एफ़ाई यह पूछाई यह पूछा गिया इसी परकार 17.4 में दो टाइप के ?, एक तो एक कलपित मादिय जिसे अपने कलपित मादिय बोलता है और एक पत्विचलन विधी से मादिय कल–पित विधी का मादिय सुत्र होगा x बार बराबर e पलस सिग्मा एफ़ाई di बटा सिग्मा एफाई और पद उसलिम्विदी का सुसुत्र होगा X बार बराबर A पलस सिग्मा FI UI बटा सिग्मा FI इंटु H तो विशे ऐस ते ध्यान देना इंसुत्रों के बारे में आप इसी पर काई 17 पॉंट या तो 17 पॉंट 3 का आएगा या 17 पॉंट 4 का या 17 पॉंट 7 तो 17.7 में अपने पास है 17.7 में वो है माध्यक माध्यक का तो फॉर्मला होगा M बराबर L प्लस N बटा 2 माइनस C बटा F इंटु H 17.8 बहुंट लग Z सा लिखते है L प्लस FN माइनस F0 2 FN माइनस F0 F2 इंटु H यह परसन है 2019 यह परसन 2019 दोनों यह परसन है लाइस्ट यह पेपर में दिये गिये है अंति परसन इसी परसनावली का पूचा जाएगा 6 लंका 3 नंबर का माध्यक और 3 नंबर का बहुंट तो धियान रखना दोनों परसन करने हैं लग लग के बार विजयारती परसन को जाउदानेज नहीं पढ़ते हैं रमाद्य के करके आजाते हैं उसमें साथ में यह भी दियावा वह लग जयात कीजी इस बार कल्पित माध्यक पूच सकते हैं इन दोनों के साथ में और उसका भी तियार कर ले तो आपको 17.1 सले के 17.8 तक चो परसन में तको न परसन है वह बता दोता हूँ 17.2 का आपको 7 और 8 वकिशन तियार करना है जहां एक अग्यात पारंबारतों वाला परसन है पी का मांग्यात करना है 17.3 का खोई भी एक परसन तियार कर लेना 17.4 का खोई भी एक परसन तियार कर लेना 17.7 का एक परसन और 17.8 का एक परसन यानि की एक खल्पित माद्या से एक बाव लग से एक मात्यक से एक समान्तर माद्या से परसनावली बात करते हैं इंटाना की जिसका नाम है प्राइट था परसनावली 18 परबैबिलिटी बोलते हैं इंग्लिज में इसके बारे मैंने विस्तार से समझा दिया है यह चार नंबर की है यहाँ से एक प्लस तीन एक परसन तो एक नंबर का एक परसन तीन नंबर का दो परसन पूचे जाएंगे और 25 नमबर खरमाग पर जो प्रसन आएगा वो इसी प्रसनावलिक आएगा और तीन अंगा पूचा जाएगा लास्ट एर पूचा गया था एक से पंदर तक की संक्या में है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यारा बारा तेरा चाहुदा पंदरा एक लगटना है एक कार्ट पर एक से पंदरा तक संक्या यंकी थे और उसमें से पहले में पूचा था एक अपाजी संक्या की प्राइक तब बताओ तो एक अपाजी संक्या कोण कोण सी है अपाजी संक्या दो से स्टार्ट होती है दो एक सम अपाजी संक्या है दो तीन पांच साथ, ग्यारा, तेरा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तिसका जो आंसर होगा, वो होगा छे बटा पंदरा, यानि की, दो बटा पांच, तीन का बटा पंदरा में पांच, तीन का बटा पंदरा में पांच बार, तीन का बटा पंदरा में पांच बार, तीन का बटा पंद संख्या ही में दौ से बाच हें संख्या की प्रोक्ता यानि करते हैं कि फॉची एक आंसर बडूत फ़ेलिख का पी वराबर कर 9 सभटाุ तो पंठर है प्रयक्टा रैक्टा की सही सब्सक्राइब आज के तीन चार दिन पहले वाले वीडियो में अच्छी तरह से समझाया है उस वीडियो में प्रायक्ता के दस परसंद लिये हैं उससे परसंद बाहर किसी भी आलात में नहीं जाएगा वहां से आप त्यार कर लें मौतास के पत्ते के पासे के स्थिक्ये के सा नाम है यातात सडक सुरक्षिया चार नंबर की है परसनावली 19 सडक सुरक्षिया शिक्षिया रोड सेफटी एजूकेशन चार नंबर की है एक पलस एक पलस दो दो परसंद एक नंबर के पूछेंगे और एक परसंद दो नंबर का पूचा जाएगा तो देखें यहां से ए एक सिंग्नल लाइट उद्वाजर इस्तम बे यहां एक केमरा लगावा है केमरे की मुचा ही 25 मिटर है और यह इसका आधार है यहां से केमरा कितना यतार देख सकता है और इसके साथ कौन मनाता है वह 60 डिगरी का तो इस परकार जे कहले न पीवीची का पूरा नाम पूछ सकत है प्रदूशन नेन्तर परमानपत्र पॉलिशन अंडर कन्ट्रोल स्याटिवीचेट यह आप से पूछ सकता है सी सी टीवी का पूरा नाम प्लोग सर्किट टेलिविज़न इसी परकार आप से पूशे रुखने की दूरी का सुत्र पूश सकता है तो किताब में लिखावा है इनका सुत्र या फिर जो परशली बार परशन में पूचा गिया 2019 में वो बताता हूं आपके एक बार 2019 का परशन आपने पास एक पतं की भूमी से 75 मेटर की उंचा ही पर उड़ रही है और दागी की साथ भूमी का जो कोण है वो 60 डिगरी का है आप से दागी की लंबाई पूचिए तो देखो यहां माना की दागी की लंबाई है वो एक्स मेटर लंबटा करण यानि यहां सोट में बता रहा हूं थोड़ा लंबटा करण यह 2019 का परशन आपने बोड का जो इस परशनावली से लिया गिया है नियम तो इसमें परशनावली आट का का काम कर रहा है लेकिन परशन इस परशनावली का है लंबटा करण साइन साट प्रशनावली 15 से लेके, शोट में, कम समय में, कौन-कौन से सुत्र, कौन-कौन से प्रशन आ सकते हैं, इसके बारे में विश्तार से बताया है, अब एक चीज ध्यान ठीकना आप, गिनित का सा पेपर हल करते हो, तो पहले आप 10 मिन तक ये जोचो कि पेपर में से कौन सा प्र कर दोगे, मालो आपने पहला ही प्रशन किया, और वो आपने गलत कर दिया, जब एक बार विश्तार से बता दे तो आपको इसका विश्यान देना है, आपको ये आज दसवी कलास का ये अंतिम वीडियो है, तेरा अप्रेवल से लेखे, आज तक मैंने लगबग लगबग सारी प्रसनावली यूटूब चैनल पर पढ़ा दिये, तो आप मेरे यूटूब चैनल लिंक पर जाके वहां से अच्छी तरह से समझ सकते हो, अब देखो पे परते एक दो अंका होगा, ये अंक है और ये C, इसमें 10 कुशन होंगे, 3 अंक है, इसमें 5 कुशन होंगे, 6 अंक है, तो पहले विशेश ये धियान रखना है कि section A के परसंद कर रहे हो, तो section A के कर ना, section B के कर रहे हो, तो section B के कर ना, यदि आपको 10 section है, जो total 5 इंटू 6 है, थीश नमबर का है। दस इंटो तीश पाद अंटे दस दस क्यांते होंगी। अब आप कुटी सेक्षन में ग्राप आ रहा है चैन हुंबर का। 6 नमबर का भॉलबबबबब्र का प्रसुन आ रहा है। छेन नमर का आपको कल्पितमाद्य या छेन नमर का आपको निधसांग ज्यामिती से परसुन आज आ रहा है तो 6-18 नमर होते हैं पहले पेश पर काम करते समय एक चीज का ध्यान रखना उस परसन को एक बार रप में पिछे वाले पेज पे रप कारी लिखते वे तियार कर लेना ताकि पहले पेज पेज पे कोई गलती ने हो पिछे जो भी रप कारी करते हो उसको क्रोश करना ज़रूरी है और करने लिए मातर दो लाइने कीच देना और रपकार लिख देना रपकार लिखने के लिए कबाद दो लाइने कीचना है जिस पेज कुछ चेक नहीं कर वणने है मालो वगोной परसनी गलट हो जाते है कही-कही विदियारती क्या करते है इतना दक्रो्स करते हैं राकी लिखा dump रहता है तो इसे द्यान देना ओना नो यह परसुन गलत हो गया यह कोई परशन है तो आप इसको पूरा क्रोश करो विद्यारती इतना ही परसुन को दुबळार रिपीट करते हैं वहां सही है यह गलत है यह हुँए दोंऄं गलत माने जाएंगे, कोई भी परसंद दो बार नहीं करना है, अत्वे वाले दोनों परसंद नहीं करना है, दोनों से एक करना है, थोड़ी से लापरवाई से नमबर कट सकते हैं, तो विशेज, ध्यान दना, dear students, और मेरी तरफ से आपको बोड एक्जाम की अर्धिक सुपकामने, based of luck, दोने वाद